Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। तो आइए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा टॉपिक है उस टॉपिक का नाम है कि how to use of view in right click popup. और जब हम right click करते हैं तो एक popup खुल करके आता है। उस popup में सबसे पहला होता है व्यू। उस व्यू का कैसे यूज़ करना है तो आइए वो देखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, इसे मिनिमाइज़ करते हैं और यहाँ पे right click करते हैं। जब मैंने right click किया तो right click करने के बाद ये व्यू आया। और व्यू पे क्या आया, यहाँ पे सबसे पहले आया व्यू पे कि इन चार चीज़, एक दो तीन, ये एक दो तीन, यानी ये किसके लिए है, यहाँ पे जो डेस्कटॉप पे आइकन होते हैं, यहाँ पे ये वाले आइकन, ये इट मीन्स ये सारे आइकन जो डेस्कटॉप पे अवेलेबल हैं ये इसके लिए होते हैं। इट मीन्स कि हमारे पास क्या है व्यू। अगर मैं इसे मीडियम आइकन पे कर देता हूँ तो ये देखिए सारे के सारे क्या हो जाएंगे, मीडियम आइकन में, यानी कि बड़े हो जाएंगे। अगर मैं इन्हें व्यू पे जा करके लार्ज करता हूँ तो ये क्या होगा, सारा का सारा बड़ा हो जाएंगे। इट मीन्स कि ये सारे के सारे क्या हो जाएंगे, लार्ज आइकन हो जाएंगे। और जब मैं इसे व्यू पे जा करके स्मॉल आइकन करूँगा तो ये क्या होगा, बाय डिफ़ॉल्ट ऑटोमेटिकली क्या हो जाएंगे, ये सारे के सारे आइकन ऑटोमेटिकली ही छोटे हो जाएंगे, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। अगला ऑप्शन आता है व्यू में जा करके कि एक होता है ऑटो अरेंज आइकन, एक align, align icon to grid. अगर मैं सबसे पहले किस पे click करता हूँ, ऑटो अरेंज आइकन पे ऑलरेडी click है। अगर इसे click हटाता हूँ तो ये क्या होगा दोस्तों, जहाँ पे मर्जी मैं जिस ऐप को जहाँ मर्जी वहाँ सेट करना चाहूँ वहाँ पे सेट कर सकता हूँ। ये देखिए, मतलब पूरे डेस्कटॉप की स्क्रीन पे जिस ऐप को मैं जहाँ पे चाहूँ वहाँ पे सेट कर सकता हूँ। फिर मैंने right click किया, right click में click करने के बाद फिर व्यू पे गया, व्यू पे click करने के बाद फिर से मैंने ऑटो अरेंज किया। तो इट मीन्स कि अब मैं अगर इसे रिमूव करता हूँ या मूव करता हूँ तो वो कहीं पे भी मूव नहीं होगा, जो जहाँ पे है वो वहीं पे ही रहेगा ऑटोमेटिकली। ठीक है, ये हो गया पहला ऑप्शन। फिर दूसरे ऑप्शन में आता है व्यू में जाकर के ऑटो ग्रिड आइकन। अगर मैं इसे जहाँ पे जा करके, ये देखिए, यानी कि इस पे भी क्या होगा, कर्सर मूव ऐप को या आइकन को मूव नहीं कर पाएगा दूसरे वाले आइकन पे। ठीक है, अगला ऑप्शन आता है व्यू पे जाकर के सो डेस्कटॉप ऐप। अगर मैं ये डेस्कटॉप पे जो ऐप है इनको देखना चाहता हूँ तो मैंने क्या कर रखा है, व्यू पे click, इस पे शो द डेस्कटॉप आइकन पे कर रखा है। अगर मैंने इन ऐप को नहीं देखना चाहता हूँ तो मैं व्यू पे जा करके इस पे click कर दूंगा। अब देखिए क्या हो गया, पूरी की पूरी डेस्कटॉप स्क्रीन क्या हो गई, पूरी की पूरी प्लेन हो गई, पूरी की पूरी प्लेन हो गई। अब इसे वापस मैं देखना चाहता हूँ तो right click, व्यू और शो डेस्कटॉप ऐप। अजी देखिए ये सारे के सारे ऐप सारे के सारे अवेलेबल हो गए। वीडियो आपको कैसी लगी दोस्तों हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उसके भी काम आ सके। थैंक यू सो मच दोस्तों वीडियो देखने के लिए।